नमस्कार, मैं आपका दोस्त मनीष एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं क्वालिटी एजुकेशन के इस डिजिटल यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। जैसा कि आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं, आज एक रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड आरआरबी के द्वारा एक शॉर्ट NOTIFICATION जारी हुआ है जेई की पोस्ट पे, यानी जूनियर इंजीनियर की पोस्ट पे सात हज़ार नौ सौ चौंतीस पदों पर जो है एक शॉर्ट NOTIFICATION हुआ है। इससे पहले भी आरआरबी ने जो भी वैकेंसी की घोषणा की है, एक पहले वो शॉर्ट NOTIFICATION निकालते हैं, उसके बाद में एक आपके फुल जो है NOTIFICATION जारी होता है। शॉर्ट NOTIFICATION के माध्यम से जो विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं वो अपनी तैयारी को और अधिक जारी कर सकते हैं, क्योंकि एग्जाम आपके नज़दीक आने वाला है। इसका जो एग्जाम है वो आपके नवंबर से दिसंबर मंथ में आपको देखने को मिल जाएगा। इसका जब आपके फुल NOTIFICATION आएगा तो आपके जो है और भी चीज़ें हैं आपके क्लियर होती जाएगी। तो इस वीडियो के माध्यम से हम तमाम उन चीज़ों के बारे में पता करने वाले हैं जो आपके एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम बात करें एक रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड की तरफ से, आरआरबी बोर्ड की तरफ से एक शॉर्ट NOTIFICATION जारी हुआ है, जिसमें जेई की पोस्ट पर दो पोस्ट पर वैकेंसी निकली है। जेई की पोस्ट के लिए सात हज़ार नौ सौ चौंतीस पदों का विवरण किया गया है। हम बात करें इंपॉर्टेंट डेट्स की, जो फॉर्म जो है आपकी स्टार्ट हो जाएंगे आपके तीस जुलाई से। तीस जुलाई से जो आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और आपके फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो लास्ट डेट है आपके उनतीस अगस्त, यानी आपके तीस जुलाई से उनतीस अगस्त तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। बात करें हम पोस्ट की, कौन कौन की पोस्ट पर जो है वैकेंसी की घोषणा हुई है, तो आपके एक पहली जो पोस्ट है वो है आपके chemical supervisor research and metallurgical supervisor. ये जो है आपके लेवल सेवन की जॉब रहने वाली है और इसमें जो आपका मंथली पेमेंट है वो चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये रहने वाला है। लेवल सेवन की जॉब है, याद रखिए लेवल सेवन की जॉब है और चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये जो है आपका इसमें जो है मंथली पेमेंट रहने वाला है। एज की हम बात करें तो एज जो है आपकी अठारह से छत्तीस है। आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी, इससे पहले जो रेलवे की जो भी वैकेंसी निकली है उसमें एज जो है आपके अठारह से तैंतीस साल के तक ही रहती है, लेकिन ये इससे पहले जो है ये वैकेंसी दो हज़ार उन्नीस में आई थी। दो हज़ार उन्नीस में आने के बाद आज अभी दो हज़ार चौबीस में इस वैकेंसी की घोषणा हुई है। उस समय जो सिलेबस था सेम वही सिलेबस रहने वाला है, जो, जो क्वेश्चन की जो संख्या है वो सेम ही पैटर्न पर रहने वाली है। लेकिन जो तीन साल का जो है एज में जो छूट दी गई है वो आपकी कोविड नाइन्टीन को देखते हुए गई है। जैसे ऐसा कोई स्टूडेंट है जो आपके ओबीसी कैटेगरी से हैं या आपके जो है एस सी कैटेगरी से हैं, आपको पता है ओबीसी कैटेगरी वालों को तीन साल की छूट मिलती है और एस सी कैटेगरी वाले स्टूडेंट को पाँच साल की छूट मिलती है। तो वो छूट तो उनके अलग से है ही है, लेकिन जो ये तीन साल की है ये कोविड नाइन्टीन को देखते हुए सारे विद्यार्थियों को दी गई है। तो आपके आप में से जो कोई ऐसा विद्यार्थी है जिसकी एज छत्तीस साल हो गई है, वो भी अब जो फिर भी इस जॉब में इंटरेस्ट लेने वाला है, जिसने बीटेक कर रखा हो या चार साल का या तीन साल का उसके पास कोई डिप्लोमा, तो वो इस फॉर्म में अप्लाई कर सकता है। ठीक है, हमने बात की है chemical supervisor research and medical supervisor की पोस्ट जो है वो लेवल सेवन पे निकली गई है और उसकी जो आपके पे ग्रेड है, मंथली पे ग्रेड जो है चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये है। एज की हम बात करें तो एज जो है आपके अठारह से छत्तीस साल रहने वाली है। और हम बात करें ये जो पोस्ट है वह केवल और केवल आरआरबी गोरखपुर जोन के लिए निकली गई है और ये इनकी संख्या जो केवल कितनी है, सत्रह पोस्ट है। सत्रह पोस्ट पर निकली गई है, गोरखपुर जोन के लिए है। पे ग्रेड जो रहने वाला है आपके चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये रहने वाला है और लेवल सेवन की जॉब है। सेकेंड हम बात करें तो सेकेंड जॉब जो है आपके जूनियर इंजीनियर है एक डिपोट मटेरियल सुपरिटेंडेंट है और एक केमिकल मटेरियल असिस्टेंट की है। ये लेवल सिक्स की जॉब है, ये जो है आपके लेवल सिक्स की जॉब है। इसमें जो आपका मंथली पेमेंट है वो आपके पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये रहने वाला है। और इसमें भी जो हम एज की बात करें तो इसमें भी तीन साल का जो है कोविड नाइन्टीन को देखते, देखते हुए इसमें छूट दी गई है और आपकी एज जो है अठारह से छत्तीस साल तक की है, ठीक है। और इसमें जो पोस्ट है ये सात हज़ार नौ सौ चौंतीस है। आपको मेन इस पोस्ट पर फोकस करना है। सात हज़ार नौ सौ चौंतीस पोस्ट पर जो है इस वैकेंसी की घोषणा हो हो चुकी है। इससे पहले दो हज़ार उन्नीस में जो है ये वैकेंसी आई थी, इसके बाद अब वापस से दो हज़ार चौबीस में आई है। हम बात करें यहाँ पर सीधा सा लिखा है कोविड उन्नीस को देखते हुए जो है तीन साल की जो है एज में आपके छूट दी गई है सभी विद्यार्थियों को। S C S T O B C वालों को, एस सी एस टी वालों को पाँच साल, ओबीसी वालों को तीन साल। इस छूट के अलावा जो है ये तीन साल छूट दी गई है, इसीलिए जो है एज है अठारह से छत्तीस साल की गई है, ठीक है। एज की जो गणना है वो आपके एक एक दो हज़ार पच्चीस से होने वाली है, ठीक है। और अब हम बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो अभी तक इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन ये शॉर्ट NOTIFICATION है तो इसमें क्लियर नहीं किया गया है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ दो, जो दो हज़ार उन्नीस में आपके वैकेंसी आएगी आई हुई थी, ऐसे कोई विद्यार्थी जो आपके जिन्होंने इंजीनियरिंग कर रखी है, बीटेक कर रखा है या उनके पास तीन साल या चार साल का डिप्लोमा है, तो ऐसे विद्यार्थी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करें किस कौन सी कैटेगरी के लिए किन किन जो फॉर्म का चार्ज है वो क्या रहने वाला है, तो ऑल कैंडिडेट्स, ठीक है, ठीक है, उनका जो फीस रहने वाली, जो जनरल कैटेगरी से हैं, जो नॉर्मल स्टूडेंट रहते हैं, उनकी जो फीस रहने वाली है वो पाँच सौ रुपये है जो है फॉर्म अप्लाई करने के समय चार्ज है। और ऐसे स्टूडेंट जो S C S T category से है, एक्स सर्विसमैन है, फीमेल है या ट्रांसजेंडर है, ऐसे स्टूडेंट के जो जो फॉर्म के अप्लाई करने की जो है फीस है वो आपके टू फिफ्टी रुपीज़ है। अब आपको याद रखना है कि अगर आपको सीबीटी फर्स्ट दे देते हैं, अगर आप अगर जनरल कैटेगरी से हैं या आप ओबीसी या S C S T category से हैं, जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट के लिए पाँच सौ रुपये फीस है, S C S T transgender या एक्स सर्विसमैन ऐसे जो स्टूडेंट है उनके लिए टू फिफ्टी रुपीज़ फीस है। लेकिन अगर आप जो है सीबीटी फर्स्ट दे देते हैं तो उसके बाद में जो है चार सौ रुपये आपके रिफंड हो जाते हैं। और एस सी एस टी और एक्स सर्विसमैन स्टूडेंट जो है अगर आपको वो सीबीटी फर्स्ट देते हैं तो आपके उनके जो पूरे पेमेंट है, जो आप फॉर्म अप्लाई करने के समय टू फिफ्टी रुपीज़ जो चार्ज पे करते हैं वो चार्ज आपको अगेन रिफंड के तौर पर वापस मिल जाता है, ठीक है। आगे हम बात करें यहाँ पर जो है आपके अलग अलग जोन दे रखे हैं, अलग अलग जोन के हिसाब से याद रखें आप जिस जोन से जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, अलग अलग जोन से अलग अलग मेरिट बनती है। हो सकता है कि आपके जो अजमेर जोन है उसकी मेरिट किसी स्टूडेंट का साठ नंबर पे ही सिलेक्शन हो रहा है, सीबीटी फर्स्ट उसका साठ नंबर पर ही क्लियर हो रहा है। और कभी कभी हो सकता है कि जैसे आप बिलासपुर से फॉर्म फॉर्म अप्लाई करते हो तो वहाँ पर नब्बे नंबर लाने पर जो आपके जो है एग्जाम क्लियर नहीं हो रहा है। तो अलग अलग जोन से अलग अलग जो है मेरिट निकलती है, ठीक है। इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। आगे हम बात करें जो क्या सिलेबस रहने वाला है, जो ये जो हमने सारणी बनाई है वो दो हज़ार उन्नीस के एग्जाम सिलेबस को ध्यान में रखते हुए बनाई है। इसमें आपके सबसे पहले एक सीबीटी फर्स्ट होता है, फिर सीबीटी सेकंड होता है और फिर लास्ट जो आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है। तो हम बात करें जो है आपके सीबीटी फर्स्ट है, सीबीटी फर्स्ट में जो एग्जाम पैटर्न किस तो आपको याद रखना है आपके चार सब्जेक्ट होते हैं। चार सब्जेक्ट में पहले जो है मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स से टोटल क्वेश्चन तीस पूछे जाते हैं। बात करें हम जनरल अवेयरनेस की तो आपके पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जनरल साइंस से जो है तीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग से जो है आपके पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, आपको एक तो मैथमेटिक्स के ऊपर, एक जनरल साइंस के ऊपर और एक जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के ऊपर विशेष ध्यान रखना है। यहाँ पर आपके सौ मार्क्स का हो जाता है और सौ ही क्वेश्चन हो जाते हैं। और आपकी बात करें हम टाइम की तो टाइम कितना मिनट हो जाता है, नब्बे मिनट का टाइम हो जाता है। तो आपको याद रखना है, मेन जो आपको विशेष फोकस है जो है आपको एक मैथमेटिक्स के ऊपर करना है, एक जनरल साइंस के ऊपर करना है और एक जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के ऊपर करना है। क्यों करना है, इसके पीछे हम सीबीटी सेकंड को समझते हैं। सीबीटी सेकंड में देखो आपके जो आप जनरल अवेयरनेस यहाँ पढ़ने वाले हैं वही जनरल अवेयरनेस जो है आपको यहाँ पढ़नी है। यहाँ भी क्वेश्चनों की संख्या पंद्रह है और यहाँ भी क्वेश्चनों की संख्या कितनी है आपके पंद्रह है। यानी अगर आप यहाँ पर अच्छे तरीके से तैयारी करते हैं तो यहाँ पर आपको जो आपने चीजें पढ़ी हैं उनको केवल और केवल रिविजन करना है, करंट अफेयर्स के साथ में बने रहना है। बात करें हम आपके यहाँ पर मैथमेटिक्स की तो मैथमेटिक्स जो है आपके यहाँ पर नहीं आने वाला है। फिजिक्स और केमिस्ट्री की बात करें तो यहाँ पर क्वेश्चनों की संख्या पंद्रह रहने वाली है। बेसिक और कंप्यूटर एप्लीकेशन यानी कंप्यूटर से संबंधित कुछ बेसिक क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उनकी संख्या आपके दस रहने वाली है। बेसिक और एनवायरमेंट पॉल्यूशन से संबंधित जो है आपके दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और टेक्निकल डिसिप्लिन यानी आपके जो जो आपकी जो फील्ड रहेगी, अगर आप सिविल से हैं, इंजीनियर से हैं, मैकेनिकल से हैं, तो उससे संबंधित आपके सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब देखो मैं आपको बता देता हूँ, आपको सीबीटी फर्स्ट उन स्टूडेंट को जरूर देना है जो पहले पहले से जो है रेलवे पुलिस फोर्स यानी जो आपके पोस्टेबल की रेलवे में वैकेंसी निकलती है उसकी तैयारी कर रहे हैं, या एएलपी यानी जो लोको पायलट है उसकी तैयारी कर रहे हैं, तो आपको सीबीटी फर्स्ट देने में आपको इतना विशेष तैयारी करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि सेम सिलेबस रहने वाला है। लेकिन अगर आप इस जो है आपके अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आप सीबीटी सेकेंड में आपको केवल और केवल जो आप, आपका जो टेक्निकल फील्ड है आपको उस, उस पर जो विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर जो है आपका सिलेक्शन करवाएगा वो केवल यही करवाएगा, क्योंकि सौ क्वेश्चन सीधे इससे यहाँ से पूछे जाएंगे। और क्वेश्चन की हम बात करें तो 150 क्वेश्चन रहने वाला है और 150 ही जो आपके मार्क्स रहने वाले हैं और टाइम जो आपको दो घंटे का टाइम मिलने वाला है। तो अगर पहले से कोई स्टूडेंट जो है रेलवे से संबंधित वैकेंसी की तैयारी कर रहा है तो उनको सीबीटी फर्स्ट में विशेष कोई ज़्यादा तैयारी करने की जरूरत नहीं है। आ, आपको जो तैयारी करते आ रहे हैं उनको रिवीजन करते रहना है। आपका जो हमने मैंने बता दिया है किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आने की संभावना है, तो आपको ये सारे टॉपिक जो है बहुत अच्छे से पढ़ने हैं। तो आज के हम इस वीडियो में जो है अभी जो जेई की जूनियर असिस्टेंट जो जूनियर इंजीनियरिंग की जो पोस्ट पर जो आ, क्या सिलेबस है, क्या क्या जो है योग्यताएं मांगी है, उन बारे में शॉर्ट NOTIFICATION के माध्यम से हमने चर्चा की है। जब इसका फुल NOTIFICATION आ जाएगा तो हम और भी विस्तृत जानकारी के सामने आपके सामने प्रस्तुत होंगे। वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। Thank you.